दोस्तों आज के इस लेक्चर में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सोनेट को, जो कि Holy Sonnet 14 है, जिसको लिखा है John Donne ने। देखिए John Donne एक मेटाफिजिकल पोएट हैं जिन्होंने होली सोनेट्स की एक सीरीज लिखी थी। उस सीरीज के अंदर इन्होंने 19 सोनेट को लिखा था। तो आज हम सोनेट नंबर 14 को, सोनेट नंबर 14 मतलब 14 को हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। और अगर हम इसके अनदर टाइटल की बात करें तो इसका अनदर टाइटल है Better My Heart three percent God. ये इसका अनदर टाइटल है, साथ में ये इसकी पहली लाइन भी है। तो इस वीडियो में मैं आप लोगों को इसे बहुत ही आसान भाषा में समझाने की कोशिश करूंगा। मेरे साथ वीडियो के अंत तक आप लोग जुड़े रहिए, ठीक है। तो अभी हम लोग देखेंगे पहले कुछ बातें इस सोनेट के बारे में जो देखनी जरूरी है। Holy Sonnet 14 या फिर इसका another title Better My Heart three percent God, ठीक है। दूसरा है this poem was written in Petrarchan form. देखिए पेट्रार्कन फॉर्म में आप लोगों को कई बार बता चुका हूं कि सोनेट के अंदर कितनी लाइन होती हैं, 14 लाइन होती हैं। और पेट्रार्कन फॉर्म में जो सोनेट लिखी होती हैं उसके अंदर दो स्टैंजाज होते हैं। पहला स्टैंजा जो होता है वो 8 लाइन का होता है, 8 लाइंस का होता है, और दूसरा स्टैंजा जो होता है वो 6 लाइन का होता है। तो ये पेट्रार्कन फॉर्म में लिखी हुई सोनेट्स होती हैं। इस सोनेट के अंदर आयाम्बिक पेंटामीटर का डन ने इस्तेमाल किया है। इसके अलावा हम बात करते हैं इसकी पब्लिकेशन ईयर की, तो 1633 में इसको पब्लिश किया गया था। तो ये थे सारे के सारे फैक्ट इस पोएम के बारे में। अब हम डिस्कस करते हैं इसकी और लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन को। लेकिन इसकी एक्सप्लेनेशन को शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को एक छोटा सा कंफ्यूजन दूर करना चाहूंगा। यहां पर अभी मैं आप लोगों से अगर इसका मीनिंग पूछूं बेटर का, कि बेटर का मीनिंग यहां पर क्या है, तो आप लोगों को ऐसा लगेगा कि इसका जो मीनिंग है वो है कि बेहतर बनाना, सुधार लाना या कोई चीज अच्छे ढंग से करना, मतलब बेटर करना। जनरली लोगों का आंसर 80% लोगों का आंसर जो होगा ना, 80% लोगों का आंसर यही होगा। लेकिन इसका यहां पर यह मतलब नहीं है। देखिए स्पेलिंग में थोड़ा सा फर्क है। यहां पर बेटर की spelling B E double T E R है, लेकिन यहां पर B A double T E R है। तो जो यहां हमारी पोयम में बैटर इस्तेमाल किया गया है वो है चोट देने वाला, मारने वाला, या फिर यहां पर इसका मीनिंग देख लीजिए, to hit somebody something hard many times, किसी को बार बार जोर से प्रहार करना, कूटना या तोड़ना। तो यहां पर John Donne कहते हैं गॉड से Better my Heart, वो कहते हैं कि मेरे दिल पर प्रहार करो, इसे तोड़ दो, पूरी तरह से मेरे दिल को क्या कर दो, डेस्ट्रॉय कर दो।
तो पढ़ते हैं इसकी एक्सप्लेनेशन को। यह है आपके सामने पहला स्टैंजा। यहां पर कहते हैं Batter my Heart three person God. वो कहते हैं कि मेरे दिल को तोड़ दो, इस पे बार बार तुम क्या करो, इस पे प्रहार करो बार बार। थ्री परसेंट गॉड का मतलब है, देखिए जब मैंने आप लोगों को Paradise Lost पढ़ाया था जॉन मिल्टन के द्वारा लिखा हुआ, तो उसमें मैंने बताया था कि सबसे पहले कौन होते हैं, गॉड द फादर, फिर उनके बेटे जीसस क्राइस्ट, और तीसरे कौन होते हैं उनके साथ में, जो उनके साथ आर्क एंजल काम करती हैं, जैसे कि माइकल मैंने आप लोगों को वहां पर बताया था। अब देखिए यहां पर एक इमेज मैं आप लोगों के सामने दिखा देता हूं। यहां पर कई लोग हैं और इनके हाथ में जो है ना एक लकड़ी का बहुत भारी बल्ली टाइप की चीज होती है जो किसी दरवाजे को, दीवार को तोड़ने के लिए काम में आती है। तो यहां पर John Donne जो कह रहे हैं गॉड से, ऐसे ही कह रहे हैं कि मेरे दिल में तुम इतनी ही तेज, इतनी ही चोट मारो, इतनी तेज चोट मारो जिस तरह से किसी दरवाजे को, दीवार को तोड़ने के लिए चोट मारी जाती है, जिससे कि मेरा दिल टूट जाए। और किससे रिक्वेस्ट कर रहे हैं ये, थ्री पर्सन गॉड से कर रहे हैं, God the Father, Jesus Christ और उनकी आर्क एंजल्स से ये कर रहे हैं रिक्वेस्ट। वो कहते हैं for you as yet but knock, अभी तक तुमने मेरे दिल में कभी भी क्या किया है, नॉक किया है। तुमने अभी तक जो मेरे को कभी चोट देने की कोशिश की है ना, तो ऐसी दी है जैसे कि मान लो मुझे आप नॉक कर रहे हो, लेकिन मुझे अब नॉक की जरूरत नहीं है, मैं अपने आप को डिस्ट्रॉय करना चाहता हूं। Better my Heart, मेरे हार्ट को, मेरे दिल को बिल्कुल तोड़ दो। अभी तक तुमने बहुत ईजी मेरे को चोट दी है नॉक करने के बराबर। ब्रीथ, और मुझे हमेशा हेल्प किया है मेरी सांसों को ईजी करने के लिए। साइन का मतलब है जब जब मेरे को जरूरत पड़ी आपके दिव्य ज्ञान की, साइन आपकी लाइट की, तो आपने मुझे क्या दिया, लाइट दिया। एंड सीक टू मैंड, आपने मुझे जब भी मुझे जरूरत पड़ी तो मुझे हमेशा सपोर्ट किया, मुझे सुधारने की कोशिश करी। That I may rise and stand, और क्यों किया ऐसा, ताकि मैं अपने पैरों पर खड़ा हो सकूं, मैं उन मुसीबतों से निकल सकूं। आपने मेरा हर मुसीबत में साथ दिया। ओवरथ्रो मी, और मुझे किसी भी कंडीशन में, किसी भी मुसीबत से तुमने क्या कर दिया, ओवरकम कर दिया, मुझे वहां से निकाल लिया। And bend your force to break, लेकिन मैं अब आपसे चाहता हूं कि आप पूरी बैंड, बैंड का मतलब है यहां पे पूरी ताकत लगा देना, अपना पूरा फोर्स लगा देना, क्या करने के लिए, मुझे तोड़ने के लिए, मेरा दिल ब्रेक करने के लिए। मैं चाहता हूं आप पूरी फोर्स लगा दे, to break, to blow, to burn and make me new. यहां पर कहते हैं टू ब्रेक, मेरा पूर, अपनी ब्रेक करने के लिए पूरी ताकत लगा दो, पूरा ब्लो, पूरी जो फूंक है, हवाएं हैं वो लगा दो, मुझे जला दो, पूरी ताकत से मुझे जला दो। क्यों? क्योंकि जब मैं पूरी तरह से डिस्ट्रॉय हो जाऊंगा, बर्बाद हो जाऊंगा, तो आपके अंदर इतनी ताकत है कि आप मुझे एक बार फिर से न्यू बना सकते हो। मैं नहीं चाहता अब आप मुझे मेंड करो, आप, आप मुझ में सुधार करो, मेरे को डिस्ट्रॉय करो और मुझे एक बार फिर से बनाओ, क्योंकि मैं कैसा फील करता हूं अब John Donne आगे हमें ये बताएंगे। I like an usurped town to another due, मैं ऐसा फील करता हूं जैसे कि एक शहर को किसी दूसरे देश ने बंदी बना लिया हो। मैं ऐसा अपने आप को फील करता हूं जैसे मुझे किसी ने बंदी बना लिया हो। लेवर टू एडमिट यू, मैं बहुत कोशिश करता हूं, बहुत लेबर करता हूं, बहुत मेहनत करता हूं कि मैं आपकी शरण में ही रहूं, मैं आपसे प्यार करता रहूं, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि मेरे दिमाग को किसी ने गुलाम कर लिया है, मुझे किसी ने गुलाम बना दिया है। तो मेरी लेबर जो है ना, but oh to no end, वो बिल्कुल कहाँ चली जाती है, वेन चली जाती है, बेकार चली जाती है, उसका कोई फायदा नहीं हो सकता जब तक आप मुझे सपोर्ट नहीं करेंगे, जब तक आप मुझे पूरी तरह से डिस्ट्रॉय करके नया नहीं बनाएंगे। क्योंकि मुझे लगता है किसी एक ताकतवर चीज ने, किसी सैटन ने मुझे गुलाम बना लिया है। रीजन, रीजन का मतलब है यहां पर बुद्धि, जो मेरी बुद्धि है, मैंने पूरी ताकत अपनी बुद्धि जो है ना, your viceroys in me me should defend, और जो मेरी बुद्धि है ना, मुझे लगता है उस पर भी पूरी तरह से किसी ने पा, काबू पा लिया है। जो बुद्धि मुझे डिफेंड करनी चाहिए, जो बुद्धि मेरे रिलीजियस फेथ को डिफेंड करना चाहिए, वो ऐसा काम नहीं कर पा रही है, क्योंकि बट is cap captive, यहां पर मुझे लगता है कि उस पर भी किसी सैटन ने क्या कर लिया है, अपना कंट्रोल पा लिया है, मेरी बुद्धि पर मेरा कंट्रोल नहीं है। एंड प्रूव्स वीक और अनट्रू, और ऐसा होने के बाद मैं अपने आप को पाता हूं आपके फेथ में वीक पाता हूं, और अब तुम्हारे लिए मैं नहीं, गॉड, John Donne कह रहे हैं गॉड से कि मैं तुम्हारे लिए अब लॉयल नहीं हूं, इसलिए मुझे क्या कर दो, डिस्ट्रॉय कर दो पूरी तरह से, मुझे मैंड करने की जरूरत नहीं है, मुझे डिस्ट्रॉय करो एंड मेक मी न्यू, मुझे दोबारा से बनाओ, क्योंकि मैं नहीं चाहता मैं किसी का गुलाम बन के यहां पे रहूं, मैं आपकी शरण में ही रहना चाहता हूं। Yet dearly I love you and would be loved fain. यहां पर John Donne कहते हैं कि मैं डियरली मतलब बहुत ही अच्छी तरह से अपने दिल से, बॉटम फ्रॉम my heart ये कह सकते हैं कि वो अपने दिल से पूरी तरह से गॉड को प्यार करते हैं और रिटर्न में क्या चाहते हैं कि गॉड भी उन्हें क्या करे, प्यार करे। But am betrothed unto your enemy, लेकिन बीथ्रोड अनटू का मतलब है यहां पर किसी के साथ मैरिज हो जाना, किसी के साथ एक रिश्ते में बन जाना। लेकिन यहां पर John Donne कहते हैं कि मैं किसी का गुलाम हो चुका हूं, सैटन का गुलाम हो चुका हूं, और मुझे ऐसा लगता है कि मैं इतना ज्यादा गुलाम हो चुका हूं कि मेरी उससे शादी हो चुकी है, मैं एक रिश्ते में उससे बन, बन गया हूं, मैं चाहकर भी उस रिश्ते से नहीं निकल, निकल पा रहा हूं। तो मैं गॉड तुमसे चाहता हूं डाइवोर्स मी, मेरा तलाक उससे करवाओ, उस रिश्ते को कैसे भी करके टुटवाओ। अनटाई, या तो जिस गांठ में, जिस गांठ से रिश्ता बनता है उस गांठ को क्या करो, अनटाई करो, उसे खोल दो। और ब्रेक द नोट अगेन, या फिर उस नोट को यदि तुम नहीं खोल सकते तो उसे पूरी तरह से ब्रेक कर दो, उस गांठ को तोड़ दो जिस गांठ के में, जिस रिश्ते में मैं उस सैटन के साथ बंधा हुआ हूं। मैं उस सैटन के साथ नहीं रहना चाहता, मैं तुम्हारे साथ रहना चाहता हूं गॉड, लेकिन मेरे दिमाग पर मेरा काबू नहीं है। टेक मी टू यू, मैं चाहता हूं कि आप मुझे अपने साथ रखो। इम्प्रिजन मी, और मुझे अपने पास क्या कर लो, कैद कर लो, ताकि वो सैटन मुझ पर कभी भी हावी नहीं हो पाए। मैं चाहता हूं आप अपने पास रखो, चाहे मुझे कैद कर कर रखो, मैं आपके साथ ही रहना चाहता हूं। For I except you enthrall me never shall be free, और मैं चाहता हूं आप मुझे हमेशा अपने पास क्या बनाकर रखें, गुलाम बनाकर रखें, अपना पूरा अपना स्लेव बनाकर रखें। और मैं चाहता हूं मैं आपकी इस स्लेवरी से कभी भी फ्री ना हूं, मुझे कोई फ्रीडम नहीं मिले। मैं नहीं चाहता आपसे कभी भी अलग होना, चाहे आप मुझे बंदी बनाकर रखो, चाहे मुझे स्लेव बनाकर रखो, मैं आपके साथ ही रहना चाहता हूं। Nor ever chaste except you ravish me, और मैं इस चेस्ट का मतलब है पवित्र होना। वो कहते हैं कि मैं तब तक पवित्र नहीं होऊंगा जब तक आप मुझे ब्रेक नहीं करते, जब तक आप मेरे हार्ट को बेटर नहीं करते, मतलब तोड़ नहीं देते, उसमें बार बार झटके मार के पूरी तरह से डिस्ट्रॉय नहीं कर देते मुझे, और मुझे दोबारा से रिस्टोर नहीं कर देते। Except you ravish me, except you ravish me का मतलब है यहां पर पूरी तरह से बिल्कुल कबाड़ा करके मेरे शरीर का एक एक अंग अलग करके मुझे फिर से रिस्टोर करना। जब तक आप मुझे ये नहीं कर देते तब तक मैं कब चेस्ट नहीं हो सकता। तो मैं आपसे चाहता हूं चाहे मुझे अपने पास किसी भी कंडीशन में रखो, गुलाम बना के रखो, स्लेव बना के रखो, इम्प्रिजन करके रखो, कैदी बना के रखो, कैसे भी रखो, बट मैं तुम्हारे साथ रहना चाहता हूं। गॉड से ये रिक्वेस्ट उन्होंने की है। तो आई होप आई आप लोगों को ये पोएम अच्छे समझ में आई होगी। मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद।